नमस्कार, मैं हूँ अंजलि और आप देख रहे हैं RPS समाचार। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से।
बसपा सुप्रीमो मायावती ने मदरसों के सर्वे पर सवाल उठाया। मायावती ने कहा कि गैर सरकारी मदरसे सरकार पर बोझ नहीं बनना चाहते तो फिर इनमें दखल क्यों? उन्होंने कहा कि सरकारी मदरसा बोर्ड के मदरसों के टीचर व स्टाफ के वेतन आदि के लिए बजट प्रावधान हेतु खास तौर से सर्वे कराया जाता है, तो क्या यूपी सरकार इन प्राइवेट मदरसों को अनुदान सूची में शामिल करके उन्हें सरकारी मदरसा बनाएगी? बीएसपी सरकार ने सौ मदरसों को यूपी बोर्ड में शामिल किया था। मायावती ने कहा कि यूपी सरकार द्वारा विशेष टीम गठित करके लोगों के चंदों पर आश्रित प्राइवेट मदरसों के बहुचर्चित सर्वे का काम पूरा, जिसके अनुसार 7,500 से अधिक गैर मान्यता प्राप्त मदरसे गरीब बच्चों को तालीम देने में लगे हैं। उन्होंने कहा कि पहले कांग्रेस सरकार ने मदरसा आधुनिकीकरण के नाम पर वहां के छात्रों को उनकी पसंद की उच्च शिक्षा सुनिश्चित करने के बजाय उन्हें ड्राइविंग, मैकेनिक, कारपेंटर आदि की ट्रेनिंग के जरिए छात्रों की तालीम और उन मदरसों का भी अपमान किया। और अब आगे देखिए बीजेपी सरकार में उनका क्या होता है। उन्होंने कहा कि वैसे यूपी व देश के अन्य सभी राज्यों में भी सरकारी स्कूलों के साथ साथ पूरी शिक्षा व्यवस्था के हालात जो लगातार बदतर होते चले जा रहे हैं वह किसी से भी छिपा नहीं है। फिर भी सरकारें लापरवाह व उदासीन क्या इसलिए है कि वहाँ ज़्यादातर गरीब व कमज़ोर वर्गों के बच्चे ही पढ़ते हैं। 7,500 मदरसे ऐसे जिनकी मान्यता नहीं। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कराए जा रहे गैर सरकारी मान्यता प्राप्त मदरसों का सर्वे बीती 10 सितंबर को आरंभ हुआ था, जिसका कार्य 20 अक्टूबर को पूरा हो गया। एक महीने पाँच दिन तक हुए सर्वे में प्रदेश में करीब 7,500 मदरसे ऐसे मिले हैं जिनकी मान्यता नहीं है। सबसे ज़्यादा मुरादाबाद में पाँच सौ पचासी, बस्ती में 350 और मुजफ्फरनगर में 240 मदरसे बिना मान्यता मिले हैं। राजधानी लखनऊ की बात करें तो यहाँ पर 100 मदरसों की मान्यता नहीं है, यानी लखनऊ से पाँच गुना ज़्यादा मदरसे मुरादाबाद और तीन गुना ज़्यादा बस्ती जिले में है। इसके अलावा प्रयागराज, मऊ में नब्बे, आजमगढ़ में पंचानवे और कानपुर में पचासी से ज़्यादा मदरसे गैर मान्यता प्राप्त मिले। रिपोर्ट आरती सचदेवा।